Hello guys, welcome to my YouTube channel Fastrackagriculture. आज हम पढ़ेंगे horticulture का लेक्चर फोर। हमने तीन लेक्चर ऑलरेडी कवर कर चुका है। अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। आज हम फोर्थ लेक्चर कवर करने वाले हैं जिसमें हम Training और Pruning के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का लेक्चर। तो यहाँ जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, Training और Pruning करने से पहले बिफोर का फ़ोटो है और Training Pruning करने के बाद का यहाँ पे पिक्चर्स दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ब्रांचेस जो हैं या अनवांटेड ब्रांचेस हैं वो प्रून हो चुके हैं। ठीक है, यहाँ पे एक पर्टिकुलर शेप भी प्रोवाइड हो चुका है ट्री को। तो Training और Pruning यहाँ पे किया हुआ है बिफोर एंड आफ्टर। ठीक है, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे विद the Training. तो Training में सबसे पहले क्या किया जाता है, सूटेबल और डिज़ायरेबल शेप दिया जाता है प्लांट को। ठीक है, जिससे कि वो एक स्ट्रॉन्ग फ्रेमवर्क बन जाए, मतलब कि वो प्लांट हमारा स्ट्रॉन्ग हो जाए और उसका एक पर्टिकुलर शेप या हमें फिगर टाइप दिखेगा। ठीक है, तो वो हम Training में करते हैं। और Training क्यों करते हैं, to facilitate orchard cultural operation. अब मान लो कि ट्री का हाइट बहुत ज़्यादा लंबा हो गया तो Training करने से क्या होगा, वो एक पर्टिकुलर शेप में भी आ जाएगा और हमें कल्चरल ऑपरेशन करने में आसानी भी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है to provide an an attractive appearance. अब हम उसको शेप दे रहे हैं तो उससे लुक भी तो अच्छा आएगा ना, तो अट्रैक्टिव होगा उसका अपीयरेंस। ठीक है, नेक्स्ट है to expose maximum leaf surface to to the sun. ठीक है, तो इसमें क्या होगा ना कि जब हम Training करेंगे तो हमारा जो होगा वो जैसे ब्रांचेस बहुत ज़्यादा जो थिक हो जाता है या हैवी जो हो जा हो जाता है, उससे क्या होता है ना कि हमारा सनलाइट अच्छे से नहीं मिल पाता है हर हर एक लीव्स को। तो इससे क्या होगा ना कि जब Training हम कर देंगे तो हमारा मैक्सिमम जो लीफ सरफेस होगा ना वो सन के कांटेक्ट में आएगा, तो वो आसानी से फोटोसिंथेसिस कर पाएगा। ठीक है, उससे क्या होगा तो हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज़ होगा, Training करने से हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज़ होता है। ठीक है, नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ Training. तो हम आज तीन टाइप्स ऑफ मतलब मैक्सिमम तीन टाइप्स ऑफ Training होते हैं। ठीक है, पहला होता है सेंट्रल लीडर सिस्टम, जिसमें क्या किया जाता है, मान लो हमारा जो ये ट्री रहता है ना वो सेंटर वाला पार्ट एपिकल डोमिनेंस की वजह से बहुत बढ़ने लगता है। ठीक है, तो बढ़ने लगता है ना, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, सेंट्रल लीडर सिस्टम। बीच वाला एपिकल पार्ट ग्रो करता है। ठीक है, तो क्लोज सेंटर सिस्टम, इसको हम क्लोज सेंटर सिस्टम भी कहते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे ऐसे लंबा होगा, फिर ये ब्रांचेस ऐसा होगा, ठीक है, ऐसा ऐसा ब्रांच हो जाएगा इसका। ठीक है, क्लोज सेंटर सिस्टम भी होता है। सेंट्रल एक्सिस और main branch naturally grow vertically upward. ठीक है, जो सेंट्रल एक्सिस या मेन ब्रांच जो होता है ना वो कंटिन्यूअसली अपवर्ड की तरफ ग्रो करते रहता है। ठीक है, इसको हम पिरामिड शेप भी कहते हैं। शेप जो होता है ना इसका वो पिरामिड शेप का होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, क्योंकि ये देखो यहाँ पे ट्रायंगुलर टाइप बन रहा है ना इस टाइप का, तो ये पिरामिड शेप फॉर्म करता है। ठीक है, नेक्स्ट जो टाइप है वो है हमारा open centre system. Open centre system में क्या होता है ना कि जैसे सेंट्रल लीडर सिस्टम में क्या हो रहा था, वर्टिकल पोर्शन कंटिन्यूअसली ग्रो कर रहा था। इसमें क्या होता है ना, वर्टिकल पोर्शन मतलब मिड वाला जो पोर्शन होता है ना, वो हमारा एक मीटर तक ही ग्रो करता है। एक मीटर ग्रो करने के बाद उसको कट किया, कर दिया जाता है ताकि वो वर्टिकल मतलब उसका लेटरल ब्रांचेस हो जाए, ठीक है। तो ओपन में क्या किया जाता है, main stem of plant is allowed to grow up to a certain height. Certain height कितना है, one metre. One metre height तक ही उसको ग्रो करने देते हैं मेन सेंटर को, ठीक है। ये वास शेप्ड सिस्टम होता है, मतलब कि गुलदस्ता देखे हो ना, उस तरीके का गुलदस्ता के समान ही दिखता है, इसलिए इसको वास शेप्ड सिस्टम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है मॉडिफाइड लीडर सिस्टम। और मॉडिफाइड लीडर सिस्टम जो होता है ना, वो दोनों का मिक्सचर होता है, सेंट्रल लीडर सिस्टम और ओपन लीडर सिस्टम का, ठीक है। ओपन सेंटर सिस्टम का मॉडिफाइड होता है। तो ये देखो इंटरमीडिएट होता है दोनों का, और दोनों का एडवांटेज इसमें आता है, मतलब कि ना ही वर्टिकल अपवर्ड ग्रो करेगा वो, और ना ही बीच वाला ज़्यादा ओपन हो जाएगा, मतलब एक मीटर हाइट तक भी ग्रो करेगा, ठीक है। तो इस ये दोनों का मिक्सचर रहता है, तो इसमें दोनों के एडवांटेजेस होते हैं, मतलब हम कल्चरल ऑपरेशन भी आसानी से कर पाएंगे, इसमें फ्रूट भी अच्छी क्वालिटी का आएगा, ठीक है, हम सारे कुछ अच्छे से कर पाएंगे इसमें। तो ये तीन टाइप्स थे। यहाँ पे फिगर में देख सकते हो, सेंट्रल लीडर में वर्टिकली अपवर्ड ग्रो कर रहा है मिड टिप, ठीक है, मॉडिफाइड इन दोनों का मिक्सचर है, और ओपन वास शेप जो होता है ओपन सेंटर सिस्टम, उसमें देखो ये गुलदस्ता के समान दिख रहा है ना, वास शेप्ड, ठीक है। तो ये है तीनों टाइप्स Training का, ठीक है। अब यहाँ कुछ Training सिस्टम दिए हैं, उनके एग्जाम्पल दिए हैं, मतलब किस प्लांट में हम कौन सा Training करते हैं। तो एप्पल और वॉलनट में हमारा सेंटर लीडर सिस्टम होता है, पीच और प्लम में ओपन लीडर सिस्टम होता है, पियर में मॉडिफाइड लीडर सिस्टम होता है, सिट्रस और फिग में सिंगल स्टेम सिस्टम होता है, पोमीग्रेनेट में मल्टीपल स्टेम सिस्टम होता है, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम्पल्स एज it is याद करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं Pruning की तरफ। तो Pruning में क्या किया जाता है ना, judicious removal of plant part to obtain better and qualitative yield, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है कि मान लो हमारा कोई पार्ट है जो अनवांटेड है या डिजीज्ड पार्ट है, ठीक है, कोई ब्रांचेस है, तो उसको हम रिमूव करते हैं। तो इसमें जुडिशियल मतलब कि सेलेक्टेड स्टेम्स को रिमूव करते हैं ताकि हमारा बेटर और क्वालिटेटिव यील्ड हो जाए, अच्छा क्वालिटी का फ्रूट डेवलप हो, ठीक है। रिमूवल ऑफ, देखा मैंने बोला ना, अनवांटेड डेड या डिजीज्ड वुड, शूट, रूट और other part of the plant, इन सबको हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मेथड्स ऑफ Pruning या इसके टाइप्स जो हैं, तो कि क्या क्या हम करते हैं। तो मेनली हमारा छः टाइप है, छः नहीं सॉरी पांच टाइप है, ठीक है। पहला जो है वो हमारा थिनिंग है। थिनिंग में क्या किया जाता है ना, बेस पॉइंट से, मतलब कि मान लो यहाँ मेन ट्रंक है हमारा, यहाँ से जो ब्रांचेस निकलेगा तो जो अटैचमेंट होता है यहाँ से हम क्या करते हैं, थिन कर देते हैं ब्रांचेस को, ठीक है, फ्रॉम बेस, ठीक है। Branches cut from base to encourage tree growth, removal of shoot arising unwanted places, diseased branch, ठीक है।
इन सब ब्रांचेस को हम क्या करते हैं, कट कर देते हैं ताकि अच्छा हमारा इनकर हमारा ट्री का ग्रोथ को इनकरेज करे, ठीक है। अनवांटेड प्लेस से हम हटा देते हैं ब्रांचेस को। तो ये था हमारा थिनिंग। नेक्स्ट है हेडिंग बैक। हेडिंग बैक का मतलब होता है टर्मिनल पोर्शन से हम ब्रांचेस या शूट्स को हटा देते हैं, ठीक है। Removal of terminal portion of shoot और ब्रांचेस, ठीक है। शूट और ब्रांचेस के टर्मिनल पोर्शन से हम कटिंग कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो टाइप्स है वो हमारा है पिंचिंग। पिंचिंग में हम क्या करते हैं ना, कुछ लीव्स मतलब ब्रांच में कुछ लीव्स रहता है तभी उसको पिंच कर देते हैं या हटा देते हैं। तो removal of the growing portion, growing point of a shoot along with few leaves, ठीक है। ग्रोइंग पॉइंट जो होता है ना, मान लो ये ट्री है, इसका ये ब्रांचेस है और यहाँ पे बहुत सारे लीव्स लगे हुए हैं, ठीक है, ये हमारे लीव्स हैं। तो ये लीव्स होता है, तो ये कुछ लीव्स यहाँ से जब हम कट कर देंगे ना, तो देखो इसमें कुछ फ्यू लीव्स है ना, तो ये कुछ फ्यू लीव्स रहेगा तब हम कट करते हैं, उसको हम पिंचिंग कहते हैं। इससे क्या होता है ना, हमारा लेटरल पार्ट ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। मान लो यहाँ से हम कट कर दिए तो यहाँ से हमारा दो तीन ब्रांचेस निकल जाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि लेटरल ग्रोथ अच्छा होता है। ये हम करते हैं मैरीगोल्ड में। नेक्स्ट जो हमारा टाइप्स है वो है डिसबडिंग। मतलब कि मान लो कोई बर्ड हमारा रॉन्ग प्लेस पे आ गया है, गलत जगह पे आ गया है, तो उसको हम बर्ड्स को रिमूव करते हैं, उसको हम डिसबडिंग कहते हैं। Buds arise in wrong place, उसको हम डिसबडिंग कहते हैं, ठीक है। निपिंग और रबिंग ऑफ यंग बर्ड्स, ठीक है, इसमें निपिंग, निपिंग एग्जाम्पल हो गया और रबिंग वो भी हम करते हैं बर्ड्स को रिमूव करने के लिए, तो उसको भी हम डिसबडिंग कहते हैं। नेक्स्ट जो है वो है हमारा रिंगिंग। रिंगिंग में क्या करते हैं ना कि मान लो हमारे ये स्टेम होता है ना, तो इसमें से वन टू थ्री सेंटीमीटर, मतलब वन से लेकर तीन सेंटीमीटर तक का बार्क को हम हटा देते हैं। Removal of complete ring of bark, ठीक है, कंप्लीट हटा देते हैं एक से तीन सेंटीमीटर पे, तो उसको हम रिंगिंग कहते हैं, ठीक है। ये हम ग्रेप और मैंगो में करते हैं। नेक्स्ट है नॉचिंग। नॉचिंग मीन्स होता है कि प्लांट को हम रफ कर दिए या फिर रफ चीज़ से रगड़ दिए, ठीक है, उसको हम नॉचिंग कहते हैं, वो हम फिग में कहते हैं। बेंडिंग हम गुआवा में करते हैं, ये हमारा प्रोपिगेशन का टाइप्स होता है, तो बेंडिंग हम गुआवा में करते हैं। डी सकरिंग मीन्स बनाना में जो प्लांट होता है ना, तो नीचे से जो हमारा मेन प्लांट के अलावा जो, जो छोटे छोटे प्लांट्स निकल आते हैं ना, उसको हटाना ही डी सकरिंग कहलाता है, तो वो हम बनाना और टोबैको में करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे कुछ Pruning करने का एग्जाम्पल्स दिया हुआ है, मतलब लाइट Pruning किस में करते हैं, स्लाइटली Pruning किस में करते हैं और हैवी Pruning किस में करते हैं। ये हैवी Pruning का एग्जाम्पल बहुत बार पूछा है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। लाइट Pruning हम गुआवा में करते हैं, लीची में करते हैं, स्लाइटली Pruning एप्पल में करते हैं और हैवी Pruning हमारा बेर और फालसा में करते हैं, ठीक है। आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, जैसे बेर क्या होता है, बहुत ज़्यादा चीज़ को सह सकता है, ठीक है, तो हैवी Pruning को भी वो रेजिस्ट कर सकता है, ठीक है। तो हैवी Pruning का एग्जाम्पल क्या है, बेर है और फालसा है, ठीक है। तो ये थे आज के lectures about training and pruning, ठीक है। होप you आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। Thanks for watching.